Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. आज हम देखेंगे लाभ हानि निकालने की शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। क्वेश्चन देख रहे हैं, किसी वस्तु को पाँच सौ चौबीस रुपया में बेचने से उतना लाभ होता है जितना उसे चार सौ बावन रुपया में बेचने से हानि होती है। तो आपके पास उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा ये आपको बताना है। चाहे आप एसएससी का एग्जाम लिख रहे हैं, चाहे आप रेलवे का लिख रहे हैं या किसी एनडीए का एग्जाम लिख रहे हैं, तो सभी परीक्षा में ऐसे ही क्वेश्चन अधिकतर पूछे जाते हैं जिसमें समय को मैनेज करना पड़ता है। तो ऑप्शन है आपका चार सौ बाईस रुपया, बी में है चार सौ अट्ठासी रुपया, सी में है चार हज़ार आठ सौ इक्यासी रुपया और डी में है चौदह रुपया। तो इसको बनाएंगे कैसे, लंबी विधि से बनाने में काफ़ी समय लग जाएंगे। तो यहाँ आपको शॉर्ट ट्रिक बताएंगे। वो ट्रिक क्या है ध्यान से देखें और समझें। अगर आपको ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ट्रिक क्या है देखिए, यहाँ पर आप लिखेंगे जितना और प्लस लिखिए उतना। ये ट्रिक हम बनाए हैं और इस ट्रिक को नीचे में क्या लिखेंगे, टू लिखिए। यहाँ जितना प्लस उतना और ये दोनों को जोड़ने के बाद कितना टू होता है। तो यहाँ पर इस ट्रिक को आप फॉलो करेंगे इस क्वेश्चन में से। तो यहाँ देखिए जितना क्या है, जितना आपका है चार सौ बावन रुपया, ये जितना है यहाँ देख रहे हैं, ये आपका जितना है चार सौ बावन। तो यहाँ क्या लिखेंगे, चार सौ बावन लिख दीजिए और प्लस लिखेंगे उतना कितना है, किसी वस्तु को यहाँ उतना है ये, यानी ये आपका पाँच सौ चौबीस रुपया हो गया। यहाँ पर क्या लिखेंगे, पाँच सौ चौबीस रुपया हो गया और बट्टे दीजिए, यहाँ पर दो लिख दीजिए। अब आपको क्या करना चाहिए, ये चार सौ बावन और पाँच सौ चौबीस को आपको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ सौ छिहत्तर रुपया हो जाएगा। और दो से इसको भाग करेंगे और दो से जैसे ही हम भाग करेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा, चार सौ अट्ठासी रुपया आपका आंसर आएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर कहाँ है, बी आपके लिए आंसर सही होगा। क्या कोई दिक्कत है? कहीं दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऐसा क्वेश्चन यदि रहे तो आप क्या करेंगे, दोनों अंक को जोड़ देंगे और दो से भाग दे देंगे। दो से जैसे ही भाग देंगे तो आपका आंसर क्लियर हो जाएगा, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं दोस्तों, एक आदमी सामान खरीदने में पाँच परसेंट और बेचने में बीस परसेंट की हेराफेरी करता है तो उसे कितना लाभ मिलेगा। आपका ऑप्शन है छब्बीस परसेंट, बी में अट्ठाईस परसेंट, सी में तीस परसेंट और डी में है साढ़े बारह परसेंट। यदि ऐसा क्वेश्चन अधिकतर देखा जाता है एग्जाम में तो दोस्तों क्या करते हैं, ये जो पूर्णांक वाला है इसी पर आप टिक लगा देते हैं, क्योंकि ये तीनों से अलग दिखता है इसीलिए टिक लगा देते हैं, लेकिन वो आंसर नहीं होता है, वो गलत हो जाता है। चलिए इसको देखते हैं कैसे इसको बनाएंगे, एकदम मौखिक ढंग से आपको बता रहे हैं कैसे इसको बनाएंगे। यहाँ देखिए बीस और पाँच है, बीस और पाँच है, यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लीजिए 20 प्लस पाँच, बीस और प्लस पाँच किए और यहाँ पर प्लस कीजिए। अब यहाँ क्या करेंगे, इसी दोनों अंक को यहाँ पर गुना कर देंगे, बीस गुना पाँच। ध्यान दीजिए क्या करना है, बीस और पाँच देंगे, चाहे यहाँ दस रहे, चाहे यहाँ तीस रहे, या यहाँ छः रहे, चाहे यहाँ आठ रहे, जो भी है दोनों अंकों को जोड़ देंगे और यहाँ पर प्लस चिन्ह देंगे, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कितना लाभ होगा, यहाँ पर लाभ पूछा जा रहा है तो अब यहाँ पर प्लस का चिन्ह लगाएंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, एक सौ लगा देंगे। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसको ध्यान से देखिए, आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ देखेंगे ये बीस और पाँच को जोड़ेंगे कितना होगा, बीस पाँच पच्चीस हो गया, पच्चीस आप यहाँ लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको यहाँ पर हम कटाएंगे तो कटाएंगे तो कितना कटेगा, पाँच से बीस कटाएंगे बीस पंचे सौ हो जाएगा, और ये बीस और बीस को कटाएंगे कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। ये बीस और पाँच को जोड़े कितना हो गया, पच्चीस हो गया, और पच्चीस में एक जोड़े कितना हो गया, छब्बीस हो गया। तो ये छब्बीस परसेंट तो यही तो आपका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही है। उम्मीद है दोस्तों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, किसी भी, किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं दोस्तों कि किसी वस्तु को तीन सौ रुपया में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि होती है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। ऑप्शन है दो सौ रुपया, ऑप्शन है चार सौ रुपया, ऑप्शन है छः सौ रुपया और ऑप्शन है आठ सौ रुपया। तो ये इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसको बनाएंगे कैसे, ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ वस्तु का क्या कह रहा है, वस्तु का आपको क्रय मूल्य निकालना है। जब भी हम क्रय मूल्य को निकालेंगे तो याद रहे हम ऊपर में हंड्रेड को लिखेंगे, ये ट्रिक है याद रखिए, और नीचे में क्या लिखेंगे, कितना यहाँ क्रय मूल्य निकालना है। अब यहाँ क्या कर रहा है, तीन सौ रुपया में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि होती है। जब हानि जब हो रहा है तो यहाँ एक सौ आप लिख दिए, तो यहाँ क्या करेंगे, एक सौ माइनस पच्चीस करेंगे। ध्यान रहे कि यदि हम क्रय मूल्य निकाल रहे हैं तो यहाँ एक सौ लिखेंगे और बटे दे के यहाँ क्या करेंगे, पच्चीस परसेंट की हानि हो रही है तो एक सौ में पच्चीस घटा के यहाँ पर लिखेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, गुना लिखेंगे कितना, तीन सौ है तो यहाँ पर आप तीन सौ लिख दीजिए। अब इसको सॉल्यूशन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ एक सौ है तो यहाँ पर आप एक सौ लिख सकते हैं। अब एक सौ में पच्चीस को घटाएंगे तो कितना होगा आपका, सेवेंटी फाइव रुपये होगा, यानी पचहत्तर रुपया होगा। अब यह गुना कितना से करेंगे, गुना से आपके पास तीन सौ है तो तीन सौ को लिखेंगे। अब ये देखिए कटाने के बाद क्या आएगा, ये देखिए पच्चीस या पचहत्तर कटा दिए और पच्चीस चौके सौ कटा दिए। अब तीन एक तीन हो जाएगा और ये दो जीरो ऊपर रहेगा, तो कितना हो गया, एक सौ चौके चार सौ हो गया। तो दोस्तों चार सौ रुपया आपका ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही है। उम्मीद है दोस्तों आपको समझाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। याद रहे कि क्रय मूल्य जब निकालना हो तो ऊपर में एक सौ लिखेंगे और यहाँ यदि लाभ आपका हो तो यहाँ पर जोड़ करेंगे, यदि यहाँ आपका हानि दिया है तो हानि में घटा करेंगे। इसी जगह ट्रिक को फॉलो करता है।
याद रखिएगा, यानी लाभ कहे तो यहाँ पर प्लस करेंगे और यदि हानि कहे तो यहाँ पर माइनस करेंगे। अब चलते हैं कुछ क्वेश्चन नंबर विक्रय मूल्य निकालने के लिए। यहाँ पर क्रय मूल्य निकाले, अब चलते हैं विक्रय मूल्य कैसे निकालेंगे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि पाँच सौ रुपया की वस्तु को पाँच परसेंट हानि पर बेचा जाता है तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा ये बताना है। पहले हम क्रय मूल्य पूछे, अब हम पूछे विक्रय मूल्य। तो याद रहे कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य को बनाने के लिए ट्रिक को अप और डाउन थोड़ा सा करना पड़ता है। कैसे करते हैं आइए इसको देखते हैं। यहाँ पाँच सौ रुपया की वस्तु को पाँच परसेंट हानि पर बेचा जाता है। ये आपके पास चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चुनना है। तो इसको बनाने के लिए आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिए। यहाँ क्या है, पाँच परसेंट हानि हो गया तो हम तो एक सौ पहले मान लेते हैं। चलिए यहाँ पर हम एक सौ मान लेते हैं, ये आपका हो गया एक सौ। अब यहाँ क्या करेंगे, घटा करेंगे। यहाँ पाँच परसेंट हानि है, यहाँ पाँच परसेंट हानि दे दीजिए। अब यहाँ क्या करेंगे, ध्यान दीजिए यहाँ पर। अब यहाँ आपको इसी जगह ट्रिक को फॉलो करना पड़ता है कि आखिर हम यहाँ पर क्या लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको लिखना होगा एक सौ, जो हम ट्रिक नंबर तीन में पढ़ाए उसी का उल्टा कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपके पास पाँच सौ रुपया की वस्तु है, यहाँ पर गुना कर दीजिए, पाँच सौ रुपया की वस्तु हो गया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व तो करने के लिए जान रहे हैं आप, तो चलिए अच्छी तरह से इसको देखिए और बनाते चलिए। अब यहाँ क्या है, एक सौ है और पाँच है, तो एक सौ में पाँच घटाएंगे तो कितना होगा दोस्तों, आपका पंचानवे रुपया हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, ये भी झमेला आ गया। अब झमेला करने की कोई बात नहीं है, यहाँ पंचानवे है, यहाँ एक सौ है, तो एक सौ यहाँ पर लिखिए, यहाँ गुना आपका है, यहाँ पर आप पाँच सौ लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये आपका दोस्तों ये कट गया, पाँच से कट गया आपको। अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पर अब पंचानवे है और गुना पाँच है, तो पंचानवे गुना पाँच करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चार सौ पचहत्तर रुपया हो जाएगा। ये है तो आपका देखिए ऑप्शन चार सौ पचहत्तर कहाँ है, ऑप्शन नंबर थ्री आपके लिए सही रहेगा। अगर ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों न्यू क्लास में, वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you for watching my video. अगर इस तरह से और वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट करें।